नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स का और इसका टाइटल है foreign universities Yale, Stanford and Oxford can set up campuses in India. तो ये तो बड़ी अच्छी बात है और ये काम तो बहुत पहले हो जाना चाहिए भाई। वैसे इंडिया में कई यूनिवर्सिटीज़ के कैंपसेस हैं, कई हमारे बायलैटरल रिलेशन भी हैं, उनके थ्रू भी पढ़ाइयाँ होती हैं, एक्सचेंज प्रोग्राम्स चलते हैं बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के साथ। लेकिन अगर येल, स्टैनफोर्ड और ऑक्सफोर्ड का कैंपस यहाँ पे आ रहा है तो ये हमारे देश के लोगों के लिए और अच्छी बात है और उन देशों के बच्चों के लिए भी बड़ी अच्छी बात है कि उनको भी यहाँ आकर पढ़ने का मौका मिलेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। और पाकिस्तान तो जाहिर सी बात है कि एजुकेशन का नाम आता ही पाकिस्तान, फिर आपको पता ही है। तो चलिए देखते हैं भाई कि पाकिस्तान के लोग जो हैं, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स जो हैं, वो क्या कहते हैं इस खबर पर, क्या किस तरह का रिएक्शन देते हैं।
क्या करते हैं आप?
सर मैं स्टूडेंट हूँ।
स्टूडेंट हैं आप। तालीम कैसी जा रही है पाकिस्तान के अंदर?
सर तालीम तो माशाल्लाह बहुत अच्छी जा रही है हमारी, अच्छी जा रही है कि क्या बताएं।
बहुत अच्छी जा रही है। अच्छा, मेरा आज आपसे क्वेश्चन भी एजुकेशन से रिलेटेड ही है। अगर दुनिया की टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज़ की बात की जाए, जिसमें ऑक्सफोर्ड आती है, स्टैनफोर्ड आती है और येल यूनिवर्सिटी जो है, वो अपने कैंपसेस को जो है वो भारत के अंदर शिफ्ट कर रहे हैं। मेरा आज आपसे क्वेश्चन ये है कि किस तरीके से लगता है आप पाकिस्तान में रह रहे हैं, अगर यही आप इंडिया में रह रहे होते तो आप वहाँ के कैंपसेस के अंदर तालीम हासिल कर सकते थे। पाकिस्तान को क्यों नहीं प्रेफर किया, भारत क्यों जा रहे हैं वो?
सर जी देखें, बात पता क्या है, भारत क्यों जा रहे हैं। एक तो सबसे पहली बात तो ये है कि भारत जो है ना, हर हवाले से हम हम आप भारत के साथ अपने आप को कैसे कंपेयर कर सकते हैं? सिर्फ आप एटमी ताकत होने की वजह से कंपेयर कर सकते हैं, ये कम, ये कंपटीशन नहीं है, ठीक है। और बात रही एजुकेशन की, सर आप अपना ना हिस्ट्री देखें, हमारी बुनियाद कहाँ पे है। जब हमें जब भारत वालों ने अंग्रेज़ आए था ना, उन्होंने इंग्लिश सीखना शुरू कर दी थी।
सही बात।
और हमारे जो थे ना, इन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, इनकी ज़ुबान नहीं सीखनी, ठीक है, इनकी ज़ुबान क्यों सीखेंगे हम। सर ये जो एक था ना माइंडसेट, उसने एक तो हमें बहुत पीछे रखा है। सेकेंडली हमारे यहाँ का एजुकेशन सिस्टम जो है उसको आप देखें सर, सर इतनी ज़्यादा हमारे एजुकेशन सिस्टम में वीकनेसेस है ना, वीक पॉइंट। मैं मैं एक छोटी सी बात आपसे करता हूँ सर।
जी प्लीज़।
देखें, मेरे ख्याल में ये मैं जब स्कूलिंग में कर रहा था ना, उस टाइम पे मेरे
अच्छा, लैंग्वेज का स्कूलिंग से या एजुकेशन से मुझे नहीं लगता कि कोई मतलब है। हाँ, लैंग्वेज नई सीखनी चाहिए। अगर अंग्रेजी एक ग्लोबल लैंग्वेज है, हम जानते हैं कि अंग्रेजी में बात करना, एक दूसरे से कम्युनिकेट करना ईजी है, तो ये ज़रूर सीखनी चाहिए ये लैंग्वेज। लेकिन लैंग्वेज जो है उसका एजुकेशन से कोई एजुकेशन सेक्टर से कोई मतलब नहीं है, उसका आपकी इंटेलिजेंस से कोई मतलब नहीं है कि अंग्रेजी बोल रहा है तो वो इंटेलिजेंट ही होगा, ऐसी कोई बात नहीं। आप जापान को देखिए, आप ताइवान को देखिए, आप चाइना को देखिए, आप रशिया को देखिए, वहां एक से एक इंटेलिजेंट बंदे हैं, एक से एक उन्होंने इनोवेशन किए हैं।
और सब अपनी अपनी भाषा में करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है। हाँ, लेकिन अंग्रेजी सीखनी चाहिए। अंग्रेजी क्या, कई और भाषाएं भी सीखनी चाहिए। मैं तो कहता हूं भाषाओं के सीखने से अच्छी बात यह होती है कि भाई आप उनके कल्चर के बारे में, उनकी हिस्ट्री के बारे में जब जानेंगे, पढ़ेंगे तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी। और जब नॉलेज बढ़ती है तो ये किसी भी आदमी के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छी चीज है। मतलब ये एक तरह से कहें तो वो अच्छी खुराक होती है दिमाग के लिए, नॉलेज का बढ़ना। तो जब आप अलग अलग लैंग्वेजेस सीखेंगे, अलग अलग लैंग्वेज से सीखने से फायदा ये होगा आप उन लोगों के बारे में समझेंगे, उन देशों के बारे में समझेंगे, वहां का सोशल स्ट्रक्चर समझेंगे, वहां की बातें, विचार सुनेंगे, तो आपका भी ज्ञान के दरवाजे आपके खुल जाते हैं। आपको भी सोचने समझने की शक्ति आपकी बढ़ने लगती है, आपका व्यू जो है, पर्सपेक्टिव जो है, ब्रॉडर होने लगता है। तो इसलिए मैं कहता हूं, लेकिन ये बिल्कुल कतई नहीं है कि उसको अंग्रेजी आती है, अंग्रेजी पढ़ ली तो इंटेलिजेंट हो गया। जी नहीं, जो हिंदी पढ़ रहा है वो भी बहुत इंटेलिजेंस हो सकता है, जो रशियन पढ़ रहा है वो भी बहुत इंटेलिजेंट हो सकता है। जरूरी नहीं है कि इंग्लिश इंटेलिजेंस के लिए कोई जरूरी नहीं है। English is just another language.
जहन में ये एक था कि सर बच्चों को ना स्कूल लेवल पे आपको एक बेसिक लॉ की बुक लगानी चाहिए, ठीक है, कि हर शहरी को पता हो कि उसके बेसिक जो हैं वो राइट्स क्या हैं, लाइबिलिटीज़ क्या हैं, सारी चीज़ें हमें नहीं पता।
हम्म ठीक है।
हमारा जो माशाल्लाह कोई लॉ पढ़ रहा होता है ना, वो भी उसको भी आता है बस ये किसी तरह पास कर लीजिए, ठीक है। और उनकी भी कोशिश ज़्यादा ये होती है यार ये उर्दू में क्यों नहीं है, ठीक है। और सर कहाँ आप इतनी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ को पाकिस्तान लाने की, ठीक है। खान साहब ने कोशिश की, ठीक है, लेके भी आए, वाइस चांसलर बने, उन्होंने शर्त ये रखी जी मुझे आप जो है जी इनकी फ्रेंचाइज देंगे तो मैं यहाँ पर वाइस चांसलर बनता हूँ। लेकिन सर क्या हुआ है
लेकिन सर देखिए तो तालीम में बड़ी क्लासिफिकेशन है। अगर मैं आपसे तालीम की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मदरसा तालीम भी सुनने को मिलेगी, यहाँ पे मिडिल क्लास के लिए और तालीम है, गवर्नमेंट इदारों में और पढ़ाया जा रहा है, जो अमीर तबका है, जो रिच तबका है वो मतलब प्राइवेट सेक्टर के अंदर पढ़ा रहा है, वो और तालीम है। इतनी ज़्यादा क्लासिफिकेशन क्यों है हमारे मुल्क के अंदर?
सर जी देखें ना, हमने हर क्लासिफिकेशन इस वजह से हमने खुद इस सारी चीज़ों को ना, ये तबके, ये डिवाइड एंड रूल सारा खुद हमने खुद बनाए हुए हैं। सेकेंडली सर, और देखें बात अगर टैलेंट की है और नॉलेज की है या इस तरह की, अब मैं आपको बताता हूँ सर, एक टीचर हैं, अभी मेरे मैंने लास्ट टाइम एक टीचर्स की कॉन्फ्रेंस जो है ना अटेंड की थी, उसमें थे, वो बुज़ुर्ग थे, और मैं लिटरली उन्हें देख के सुन के हैरान हो गया था कि वो आपका पाकिस्तान का पर्सन इंडिया उसको वीकली जो है फ़्लाइट देता है, वो वहाँ जाता है, उनकी यूनिवर्सिटी में लेक्चर डिलीवर करता है सर, ठीक है।
हम्म
आपके पास ऐसे टैलेंटेड लोग हैं, ठीक है सर। इसका मतलब है वो जो वहाँ जाके यूनिवर्सिटी में लेक्चर, वो खुद एक यूनिवर्सिटी होगा, ठीक है।
सही बात है।
लेकिन क्या है कि हम लोग यूज़ करना नहीं जानते
लेकिन आपको पता है पाकिस्तान में भी जो बहुत सारी लिटरेचर पढ़ाया जा रहा है वो इंडियन ऑथर्स का पढ़ाया जा रहा है।
सर जी। <laughs> मैं तो पहली बात तो देखें, ऑक्सफोर्ड जो है सर, एक छोटा सा मेरा क्वेश्चन है, मैं शायद मैं गलत हूँ इस चीज़ में, ऑक्सफोर्ड जो पाकिस्तान में छप रहा है, कंपोज हो रहा है, वो ऑक्सफोर्ड कैसे है?
हम्म
थोड़ा सा एक तो ये मुझे उसमें कन्फ्यूजन। दूसरी सर ऑक्सफोर्ड आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं, आप उसमें पढ़ा क्या रहे हैं?
ठीक है।
ठीक है, आपको पता है सर आप ऑक्सफोर्ड के बुक्स में क्या है, ठीक है, मज़हब आप क्या पढ़ा रहे हैं, क्या चीज़ें पढ़ा रहे हैं, जब बेसिक्स आप वो पढ़ाएंगे, ठीक है, और जब हमारा रिलीजन को कितना पढ़ाया जाता है, ठीक है, मदरसा है ना, तो सिर्फ वो मदरसे में मदरसे की तालीम होती है, वरना स्कूलिंग का क्या सर, अब तालीम के साथ तरबियत नहीं रह गई, ये सिर्फ नाम की हद तक रह गया या फ्लैक्सों पे लिखा हुआ रह गया।
हम्म। हम्म। अभी पिछले दिनों भारत के जो मदरसा के तालिब इल्म हैं उन्होंने पानी से चलने वाला एक रॉकेट लॉन्च किया था। मतलब उनके मदरसा सिस्टम में साइंस पढ़ाई जा रही है, साइंस के बारे में बताया जा रहा है।
सर माशाल्लाह माशाल्लाह सर।
आपको लगता है पाकिस्तानी मदरसा एजुकेशन के अंदर हमें साइंस और दुनियावी नॉलेज भी साथ साथ बताया जाता है?
सर बताया नहीं जा कुछ हैं, अब अब कुछ इस तरह के इदारे हैं जो ये कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं, और माशाल्लाह उनका बहुत अच्छा रिस्पांस भी है।
हम्म। कितने परसेंट? हंड्रेड परसेंट का कितने परसेंट होंगे?
सर ये तो मैं मेरे ख्याल में फाइव टू सिक्स परसेंट।
हम्म।
अच्छा, मदरसों में किस तरह के साइंस का ज्ञान दिया जाता है, इसका उदाहरण देता हूँ। ये क्लिप मैं कई और वीडियोस में भी इस्तेमाल कर चुका हूँ, आ, लेकिन क्या करूँ, जब भी कोई ऐसी बातें करता है ना तो मुझे वही याद आता है कि भाई साइंस को किस नजरिए से देखा जाता है आपके यहाँ मदरसों में। ये सुनिए।
ये सारा साइंस इन्होंने अंदलुस की, ये सब कुछ हमसे चोरी की गोरे ने। गोरे के बाप जानता है साइंस को। ये सब कुछ हमारा था। आपके इसी सिंध के अंदर एक मौलवी था, उसने अपना सूरज भी बनाया था और चांद भी बनाया था। और रात को जिस वक्त सूरज गुरूब हो जाता था तो वो बटन लगाता था तो उसके सूरज जो है ना तुलू होता था, पूरे सिंध में रोशनी होती थी।
लेकिन हमें ज्योग्राफी में पढ़ाया जाता है कि अर्थ जो है वो सूरज का चक्कर लगाता है।
ये लॉजिक ये गलत है बेटा। साइंस क्या, साइंस की ये थ्योरी जो है ना, ये दुरुस्त नहीं है। जमीन साकिन है, यानी जमीन मूव नहीं करती। साकिन को एक अच्छा सा वर्ड इंग्लिश का होता होगा साकिन का, स्टैटिक। अर्थ स्टैटिक पोजीशन में है, तो ये मूव नहीं करती। और साइंस कहती है कि जमीन मूव करती है।
जी।
आला हजरत हमारे इमाम अहले सुन्नत ने कुरान से साबित किया है कि जमीन मूव नहीं करती।
नहीं करती।
तो हमने बात कौन सी माननी है? इस्लाम की।
अब आप बताइए कि आपने साइंस को रिलीजन से जोड़ दिया और कहा कि जी नहीं, इस्लाम में तो ये गलत है, धरती घूमती ही नहीं है। अब आप बताइए कि जो स्कूली बच्चा ये पढ़ेगा, अगर वो जो मदरसे से हासिल करके आया तालीम, वो कहेगा कि इस्लाम ने ये लिखा है और ये बताया गया है कि ये धरती घूमती नहीं है, धरती तो स्टैटिक है, आप बताइए कि लड़ाई होगी कि नहीं होगी? किस बात पर विश्वास करेगा? और छोड़िए, आपके यहाँ फिजिक्स का जो इंट्रोडक्शन दिया गया है, उस इंट्रोडक्शन में क्या लिखा गया है?
दुनिया फिजिक्स का कोई और इंट्रोडक्शन देती है, आपने तो वहां भी अपने मजहब को घुसा दिया। आपने कहा कि, कि हमारे ही मजहब ने पूरी दुनिया बनाई। देखिए, बिलीफ अपनी जगह है, फेथ अपनी जगह है, रिलीजन अपनी जगह है, लेकिन कम से कम उस चीज को साइंस के साथ वैसे घुसा के तो मत करिए कि जी यही सच है बाकी सब झूठ है। यहां भी आपने वही कोशिश की, तो सारी दुनिया कोई और फिजिक्स का इंट्रोडक्शन पढ़ती है, आपके यहां इंट्रोडक्शन कुछ और पढ़ाया जाता है। ये लोग जब जाएंगे बाहर और जब दूसरे देशों के लोगों से, दूसरे देशों के स्टूडेंट से उनकी बातचीत होगी, चर्चा होगी, तो ये तो कहेंगे कि यही सच है भाई, ऐसे बनी थी दुनिया, हमारा फिजिक्स तो यही कहता है। वो हंसेंगे आपके ऊपर, तब आप कहेंगे ओ इस्लामोफोबिक हो गए जी ये तो। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं?
फाइव टू सिक्स परसेंट, ठीक है, या इससे भी कम हो, इससे भी कम रेशो होगी, ठीक है।
ये शायद इससे भी कम हो। हम्म
बट है, एफर्ट कर रहे हैं कुछ लोग, बट नहीं है, होना चाहिए पर नहीं है सर।
हम्म
ये क्या करें, हम यही कह सकते हैं हमारी बदकिस्मती।
दिल करता है कि पाकिस्तान में भी मतलब जो है वो कैंपसेस ओपन होने चाहिए।
सर डेफिनेटली होने चाहिए सर। पाकिस्तान में देखें, पाकिस्तानी इनके अंदर हमारे जो लोग हैं इनमें किस चीज़ की कमी है?
हम्म
हर किस्म का टैलेंट, हर किस्म की चीज़ हमारे जो लोगों के अंदर पाई जाती है, ठीक है सर। अगर हम हर नेगेटिव चीज़ को फौरी अडॉप्ट कर लेते हैं ना, या वो कहते हैं ना कि जी हर चीज़ को जो फौरी तौर पे उसे जो है अपने उसमें अपने तरीके से ढाल लेते हैं, तो सर एजुकेशन या कोई भी चीज़ है, कोई भी अच्छी चीज़ है, हम उसको भी बड़ी अच्छी तरह से जो है लेके चल सकते हैं। बट ये है कि अगर मौके मिले, अगर ये चीज़ें यहाँ पे हों, और होनी चाहिए, डेफिनेटली होनी चाहिए
और और भारत में जो कैंपसेस जा रहे हैं अप्रिशिएट करना चाहेंगे?
सर। डेफिनेटली देखें सर, तालीम है और तालीम के लिहाज से तो हमारा तो सर ये बेसिक है कि जी शुरू से माँ की गोद से लेके कब्र की गोद तक आपने ये इल्म सीखना है।
हम्म अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, कैसी हो?
वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक-ठाक, आप सुनाएँ?
अल्हम्दुलिल्लाह। काम की सुनाओ, काम कैसे जा रहा है?
काम भी बहुत अच्छा जा रहा है।
अच्छा, मेरा आज आपसे टॉपिक ये है कि दुनिया की जो तीन बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड और येल यूनिवर्सिटी, वो अपने कैंपसेस शिफ्ट कर रहे हैं भारत के अंदर। पहले तो मुझे ये बताओ कैसा लगता है देख के?
अगर इंडिया की एजुकेशन क्वालिटी की बात की जाए तो डेफ़िनेटली सी बात है कि कौन नहीं वहाँ पर एजुकेशन जाकर हासिल करना चाहेगा एंड उन्होंने अपनी एजुकेशन का एक लेवल सेट किया हुआ है, एक स्टैंडर्ड बनाया हुआ है। तो अगर आज जैसे आपने बताया कि बड़ी तीन यूनिवर्सिटीज़ अपने कैंपसेस ओपन करने जा रही हैं इंडिया के अंदर, तो इंडिया के लिए बहुत फ़ख्र की बात है क्योंकि आए दिन हम कुछ ना कुछ सुन रहे हैं कि इंडिया के अंदर आईफोन इंडस्ट्री शिफ्ट हो रही है, टेस्ला अपने गाड़ियाँ लॉन्च करने जा रहा है। तो आई थिंक सो कि हम सिर्फ शौक ही हो सकते हैं ऐसी खबरें सुन के और अप्रिसिएशन तो खैर खैर बहुत कम करते हैं हम ऐसे लोगों को क्योंकि इंडिया का जब नाम आता है तो पाकिस्तानी डेफिनेटली कहते हैं कि ठीक है इंडिया है ना हमारा दुश्मन मुल्क है हम हमें क्या लेना देना उनसे। लेकिन आई थिंक सो कि उनकी अप्रिसिएशन बनती है हर एक चीज़ के अंदर एंड डेफिनेटली एजुकेशन की बात उनके एजुकेशन सेक्टर में आप आईटी को देख लें तो क्यों नहीं जो दूसरे ममालिक हैं वो प्रेफर करेंगे कि हम इंडिया में जाकर अपने जो एजुकेशन सिस्टम है उसको मज़ीद बढ़ाएं। आप खुद देख लें, उन्होंने ये नहीं कहा कि इंडियन स्टूडेंट्स को वहाँ बुलाया जाए, उन्होंने कहा कि ठीक है हम अपने स्टूडेंट्स को भी वहाँ पर भेजेंगे, कुछ नया उनसे सीखने को मिलेगा, क्योंकि इंडिया के पास इस वक्त अगर आप कहें तो वन बिलियन ब्रेन्स मौजूद हैं। उनकी यूथ चेक करें, बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अच्छी है, बहुत यूनिक है एंड उनको पता है कि किस तरह से हम लोगों ने बिज़नेस स्टार्ट करना है। तो उनकी यूथ टोटली है भी, एजुकेटेड भी है और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छी है।
और यही वजह है कि जितनी
बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से समझा नहीं मैं ये बात। बिजनेस तो वो भी है जो आपके पीछे वो दुकानें दिख रही है ना, वो गिफ्ट शॉप, गिफ्ट टाइम और वो जो दुकानें दिख रही हैं, तो वहां पे कोई दुकान खोल लो, वहां जाके बैठ जाओ, उसका एजुकेशन से कोई उतना मतलब नहीं है। दुकान खोल लो और बिजनेस शुरू कर दो। बिजनेस माइंड मत कहिए, एंटरप्रेन्योरशिप कहिए, इनोवेशन के लिहाज से कहिए, नई टेक्नोलॉजी इनोवेट करने के लिहाज से कहिए, वो यूथ हमारी कर रही है। और इसी का नतीजा है कि हम दुनिया में तीसरे नंबर पर हैं यूनिकॉर्न कंपनीज के मामले में। यूनिकॉर्न कंपनीज पता है ना आपको क्या होती हैं? पाकिस्तान में एक भी यूनिकॉर्न कंपनीज नहीं। तभी तो आज हमारे यहाँ सौ से ज्यादा यूनिकॉर्न कंपनीज हैं, रन कर रही हैं और लगातार नई कंपनीज आ रही हैं। कई रिपोर्ट से कहती हैं कि आने वाले साल में जबरदस्त तरीके से यूनिकॉर्न कंपनीज बढ़ रही हैं, हमारे यहाँ बढ़ने वाली हैं। तो ये उस बिजनेस बिजनेस मत कहिए इसको। ये बिजनेस वही है कि वो पिज्जा हट खोल लिया और वो बैठ के बैठ गए वहां से। वो भी मतलब मैं उसको ये नहीं कह रहा कि डाउनग्रेड कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि आप जो ये माइंडसेट बता रही है ना कि वो बिजनेस के लोगों को, स्टूडेंट्स को ऐसा किया जा रहा है, बिजनेस के माइंडसेट से नहीं किया जा रहा, उनको इनोवेशन के लिहाज से किया जा रहा है, स्किल डेवलपमेंट की जा रही है। फर्क समझिए आप, बिजनेस में और एंटरप्रेन्योरशिप में फर्क है। और जो यूथ को गाइड किया जा रहा है वो नहीं, ये भी बात सही है कि वो बिजनेस के लिए भी गाइड किया जा रहा है। स्किल जो डेवलप किए जाते हैं वो बिजनेस के लिहाज से, काम करने के लिहाज से डेवलप किए जा रहे हैं, लेकिन साथ ही जो वो वाली स्किल्स डेवलप हो रहे हैं जो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ लेकर जाते हैं, वो भी स्किल्स डेवलप की जा रही है, जो इनोवेशन की तरफ लेकर जाती हैं, जो टेक्निकल एडवांसमेंट की तरफ लेकर जाती हैं, रिसर्च की तरफ लेकर जाती हैं, उन्हें भी डेवलप किया जा रहा है।
भी टॉप मल्टीनेशनल कंपनीज हैं उसकी जो टॉप मैनेजमेंट है उसमें हम इंडियंस ही नज़र आते हैं।
एग्जैक्टली यही वजह है, क्योंकि देखें एजुकेशन एजुकेशन आपको क्या सिखाती है? एजुकेशन आपको एक वेल ग्रूम्ड पर्सन बना देती है, आपकी पर्सनालिटी को इम्प्रूव कर देती है। जब आपके पास अच्छी एजुकेशन है, जब आपके पास अच्छी चीज़ें हैं बोलने के लिए, ब्रेन्स हैं अच्छे, आपको पता है कि आपने किस तरह से चलना है, तो आपको मौका मिलेगा उस प्लेटफॉर्म के ऊपर। हमारे जैसे नहीं है, हमें सिर्फ एजुकेशन रटी रटाई बता दी जाती है, हमें समझा दिया जाता है कि ये सिलेबस है, इसको पढ़ लो, रट्टा मार लो, आप पास हो जाओगे। उनको ऐसा नहीं करवाया जाता। आप खुद देख लें कि उनके एंटरप्रेन्योरशिप में नंबर सेकंड पे आ रहा है इंडिया अमेरिका के बाद। एंटरप्रेन्योरशिप में वो इतना आगे चला गया, क्यों? क्योंकि वहाँ के स्टूडेंट्स को उन्होंने समझाया है कि business is more important than job. यहाँ पर ये चीज़ नहीं सिखाई जाती है। तभी तो यहाँ पर आप खुद देख लें, हमारे स्टूडेंट्स जो से बेचारे पिछले साल भी आई थिंक सो सात लाख साठ हज़ार स्टूडेंट्स बाहर चले गए। इस साल भी देखा जाए तो बाईस लाख लोगों ने अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई हुई है कि हम बाहर जाना चाहते हैं, हम पाकिस्तान में नहीं रहना चाहते।
मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपसे यही था, यही वजह है कि दुनिया के जो टॉप बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो अपने कैंपसेस पाकिस्तान शिफ्ट नहीं करती हैं कि यहाँ पे जो पढ़ा लिखा तबका है वो वैसे ही यहाँ से ब्रेन ड्रेन हो रहा है।
एग्जैक्टली, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक आई थिंक सो एम्बेसी भी थी इस्लामाबाद में थी जो रिसेंटली शट डाउन हुई है। इन्हीं चीज़ों की वजह से हुई है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान में वो लेवल नहीं है, वो मेयार नहीं है जो कि बाहर के लोग मांगते हैं, ठीक है। ट्रस्ट नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है। तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कोई दूसरा आगे अपना इतना बड़ा कैंपस हमारे इस मुल्क में लगाए और कहे कि ठीक है आपके स्टूडेंट्स भी एजुकेशन ले, हमारे स्टूडेंट्स भी एजुकेशन ले, कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया करने को मिलेगा। ऐसा नहीं है यहाँ पर, ऐसा कभी हो भी नहीं सकता क्योंकि हमने कभी तवज्जो ही नहीं दी इन चीज़ों की तरफ। इंडिया की बात कर लें आप, हम नरेंद्र मोदी को वैसे फिनोटिक कहते
वैसे छोड़िए, <laughs> आपका तो दिल्ली में जो पाकिस्तान हाई कमीशन का स्कूल था वो भी बंद कर दिया गया। और बंद इसलिए किया गया है कि स्कूल चलाने के लिए पैसे नहीं है आपके पास। पाकिस्तानी हाई कमीशन जो दिल्ली में मौजूद है हमारे यहाँ, उसके पास पैसे नहीं है कि वो स्कूल के स्टाफ को पैसे दे सके, वो टीचर्स की सैलरी दे सके, स्कूल की जरूरत को पूरा कर सके, और आपकी सरकार ने पैसे ही नहीं भेजे। अब तो शायद बिल्कुल ही लास्ट मोमेंट पे पहुंच गया होगा मामला, तब इन्होंने बोला है, बंद किया है, नहीं तो ये कई महीनों से कार्रवाई चल रही होगी कि भैया कुछ पैसे भेज दो जी, प्रॉब्लम हो रही है, कई महीनों से सैलरी नहीं मिली होगी। आप सोचिए कि पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि इंडिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन को अपना स्कूल बंद करना पड़ा है। वो स्कूल जो अपने हाई कमीशन में काम करने वाले डिप्लोमेट्स, जो सपोर्ट स्टाफ है, उनके लिए वो स्कूल, उनके बच्चों के लिए स्कूल था, बंद करना पड़ा। कितनी बेइज्जती हुई आपकी पूरी दुनिया में इस खबर के आने के बाद कि पैसे देने, अपने स्टाफ को पैसे नहीं दे पा रहे, सैलरी देने के पैसे नहीं इनके पास। लेकिन नहीं,
हैं, हम कहते हैं एक्सट्रीमिज्म है बहुत ज़्यादा उसके अंदर, लेकिन नहीं, उसने सारी चीज़ों को पीछे रख के अपने मुल्क की इकोनॉमी बूस्ट किया। एंड देखिए आज उसके मुल्क में कौन सी नई इंडस्ट्री है, उसने खुद मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट की, इंपोर्ट इतनी कम की है उसने अपने मुल्क के लिए।
तो आपको लास्ट क्वेश्चन मैं करूँगा, आपको लगता है कि जब वो कैंपसेस भारत में शिफ्ट हो जाएंगे तो पाकिस्तान से भी तालिब इल्म जो है वो भारत जाएंगे उन कैंपसेस में पढ़ने?
एग्जैक्टली, क्यों नहीं जाएंगे। देखिए हमारे जो स्टूडेंट्स हैं ना आजकल के, और हमारी जो यूथ है स्पेशली, उसको मौका चाहिए। उसको सिर्फ ये है कि कोई हमें हाथ पकड़ाए, बाजू हम खुद पकड़ लेंगे, यही चीज़ है। अब इंडिया बिल्कुल नज़दीक पड़ता है, हमारी नेबर कंट्री है, तो ज़ाहिर सी बात है इंडिया उसके पैकेजेस भी कम रखे, कैंपस ओपन हो रहे हैं, इंडियंस ही उसको हैंडल करेंगे। क्योंकि देखिए अब टेस्ला ओपन होनी थी इंडिया के अंदर, उसने कहा कि यहाँ इंडस्ट्री लगा हुआ कि हमारे मुल्क में भी इकोनॉमी बूस्ट होगी, हमारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। अब वहाँ पर कैंपसेस ओपन होंगे, उनके टीचर्स को जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, उनके स्टूडेंट्स को आप देखें और नया सीखने को मिलेगा। तो पाकिस्तान के लिए भी I think so कि एक अपॉर्चुनिटी होगी कि वो भी इंडिया जा सकते हैं, वहाँ पर जाकर वो मज़ीद अच्छी एजुकेशन हासिल कर सकते हैं, क्योंकि India is full of opportunities, not like Pakistan.
वालेकुम, आपका नाम?
वालेकुम अस्सलाम। हिफ्ज़ा ताहिर।
कैसी हो?
ठीक ठाक।
काम कैसे जा रहा है?
अच्छा जा रहा है।
मेरा आज आपसे क्वेश्चन ये है, दुनिया की जो तीन बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ऑक्सफोर्ड, स्टैनफोर्ड और येल, वो अपने कैंपसेस भारत के अंदर ओपन करने जा रही हैं, किस तरीके से देखती हो इस स्टेप को?
अगर मैं इसको पाकिस्तान के साथ कंपैरिजन करूं तो पाकिस्तान में एजुकेशन सिस्टम के लिहाज से जो इंडिया का एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत अच्छा है। और अगर ये तीन बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ अपनी ब्रांचेस खोलने जा रही हैं या अपने कैंपसेस बनाने जा रही हैं इंडिया में, तो डेफिनेट सी बात है कि उन्होंने कुछ ना कुछ देखा होगा। पाकिस्तान में जो है एजुकेशन का मेयार ही कुछ नहीं है, तो पाकिस्तान में वो एजुकेशन के लिहाज से अगर यूनिवर्सिटी यहाँ पर ओपन करती हैं तो वो खसारे में जाएगा, जिस तरह के पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ जा रही हैं, क्योंकि डिग्री की वैल्यू नहीं है। इंडिया में डिग्री की वैल्यू और मुझे लगता है जितना वो डिग्री को प्रेफर करते हैं या जितना वो एजुकेशन सिस्टम पे फोकस करते हैं, तो बहुत अच्छा उन लोगों का इनिशिएटिव है कि ये तीनों बड़ी यूनिवर्सिटीज़ अपने कैंपसेस इंडिया में ओपन करने जा रही हैं।
वजह क्या लगती है हमारी गवर्नमेंट ने क्यों नहीं इस प्रायोरिटी को सेट किया कि ये इधर भी आना चाहिए? हम लोगों का रुझान कहाँ पे है, हमारा फोकस किस तरफ है?
मुझे ये बताएं हमारी गवर्नमेंट है कौन सी? मुझे तो आज तक ये नहीं समझ आ रही कि हम आया कौन सी गवर्नमेंट को वोट डाल रहे हैं और कौन सी गवर्नमेंट हम पे इम्पोज हो रही है। कभी पता लगता है खान साहब की हुकूमत है, खान साहब अपनी हुकूमत छोड़ देते हैं तो जी पीडीएम की हुकूमत आ गई, पीडीएम से हट के देखे तो कभी लगता है मार्शल लॉ लग गया, कभी लगता है आर्मी आ गई। हमें तो समझ ही नहीं आ रही कि हमारे हुक्मरान कौन से हैं। जब आपस में इन लोगों को क्लियर नहीं है कि मुल्क के पाकिस्तान के हुक्मरान कौन है, कभी कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी आ रहा है, कभी कहते हैं सदर पाकिस्तान मौलाना फ़ज़लुर रहमान आ रहा है, तो कैसे हम लोग इस चीज़ के ऊपर आएंगे या इस चीज़ के ऊपर बात करेंगे अपने एजुकेशन सिस्टम?
क्या भारत में ये निज़ाम बेहतर है, डेमोक्रेसी वगैरह, और जो वहाँ पे नरेंद्र मोदी की हुकूमत चल रही है, अब तीसरा साल मतलब जो है वो चल रहा है, किस तरीके से आप देखते हो तीसरी टर्म है उनकी?
देखें,
तीसरी टर्म कहां से आ गई भाई साहब? इलेक्शन हुए नहीं और तीसरी टर्म आ गई। इलेक्शन होंगे ना अभी 2024 में इलेक्शन होने हैं, और ये कोई आपके आर्मी चीफ की तरह एक्सटेंशन नहीं मिल जाता कि अच्छा जी छह महीना और है ना, साल भर और है ना, चलिए जी कागज पर साइन किया जी हाँ आर्मी चीफ का एक्सटेंशन मिल गया, उनकी नौकरी साल भर और बढ़ गई। ये नौकरी नहीं है हमारे यहाँ पीएम बनना या सरकार का बनाना। यहाँ पे चीजें चूज की जाती हैं, इलेक्शंस होते हैं, देश भर में करोड़ों लोग हैं जो वोट डालते हैं, वो तय करते हैं उसके बाद कि कौन सी पार्टी को जिताना है, फिर पार्टी तय करती है कि कौन पीएम बनेगा। दो बार से वैसा ही हुआ है, तीसरी बार भी इलेक्शन होने हैं 2024 में, तीसरा टर्म चालू नहीं हुआ है और पांच साल का टर्म होता है हमारे यहाँ एक टर्म, तो ये 2024 में जाकर इनका दूसरा टर्म पूरा होगा। अभी साल बाकी है, अभी नौ साल ही हुए हैं, फिर इलेक्शंस होंगे, फिर जो पार्टी जीतेगी जिसको वोट मिलेगा फिर वो अपना पीएम बनाएगी। पाकिस्तान की तरह नहीं कि पैराशूट चलाया और ड्रॉप कर दिया, पैराशूट ड्रॉप।
ये नहीं होता कि कोई एक लीडर आएगा तो वो एक एक टेन्योर अपना मुकम्मल करेगा और दूसरा फिर लीडर आ जाएगा, फिर तीसरा आ जाएगा, ऐसे नहीं होता। एक लीडर आता है उसको कम से कम टाइम पूरा दें, उसके बाद अगर वो अच्छा काम कर रहा है तो उसको सेकंड चांस दें, फिर थर्ड चांस दें, तब जाके चीज़ें सेटल डाउन होती हैं। अब आप चार साल पाँच साल के बाद आप हुक्मरान चेंज कर लो, उसने जब तक आके चीज़ें सेटल डाउन करनी है तब तक तीसरी हुकूमत का टाइम आ जाता है। तो जब ये चीज़ें ही नहीं आपकी सेटल डाउन, तो आप कैसे अपने मुल्क के बारे में, एजुकेशन के बारे में सोचेंगे? पाकिस्तान में एजुकेशन का मेयार नहीं है। मैंने एमएससी मैथ्स कम्युनिकेशन की हुई है, मैंने तो आज तक जाके जॉब ढूंढने का सोचा भी नहीं। जॉब ढूंढने से बहुत अच्छा मैंने ये प्रेफर किया कि बीस तीस हज़ार की नौकरी से बहुत अच्छा है, जो अपनी लाखों की डिग्री वेस्ट करने से अच्छा है मैं अपना कोई काम कर लूँ। मैंने भी आप वाला काम शुरू कर दिया। हम स्मार्ट अर्निंग करना शुरू हो गए। हम एजुकेशन, मैं अपनी छोटी बहन को कह रही हूँ एजुकेशन को यार छोड़ो, क्यों? क्योंकि एजुकेशन का मेयार ही नहीं है। मैं उसको कह रही हूँ यार बिजनेस करे या शादी करे, मुझे पता है डिग्री की कोई वैल्यू नहीं है। कहीं हम जाकर डिग्री दिखाते हैं, अगले हमें कहते हैं बीस हज़ार ले लें, तीस हज़ार ले लें। इंडिया में तो ऐसा नहीं है, इंडिया में तो डिग्री की वैल्यू है।
कितने परसेंट लोग हैं जो इस चीज़ को अब फॉलो कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर?
स्मार्ट अर्निंग को अब मैं कहती हूँ 99% फॉलो कर रहे हैं।
हाँ।
क्यों? क्योंकि आपने 16 साल 18 साल पढ़ने के बाद भी आपने नौकरी ही करनी है, तो फिर आपको 16 17 18 साल पे लाना था। अगर नौकरी आपको अच्छी मिल रही है कम से कम आजकल के दौर में 3-4 लाख की, फिर समझ में आता है। लेकिन 3-4 लाख, चार चार लाख तो हमारे सदर पाकिस्तान की तनख्वाह है, तो हमें इन्होंने क्या देना है हमें।
और यही वजह है कि ब्रेन ड्रेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, लोग इधर से जितने भी माइंड हैं वो पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं।
बाहर डेफिनेटली जा रहे हैं, जब यहाँ पे कदर ही नहीं है हमारी एजुकेशन की, हमारे माइंड की, हमारी स्किल्स की, तो हमने बाहर ही जाना है ना, जहाँ पे हम अच्छा कमा लेंगे, अच्छा खा लेंगे, एक सिक्योर लाइफ जी लेंगे।
Thank you so much.
चलिए दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया। और इन्होंने कहा कि डिग्री की वैल्यू नहीं है। देखिए, अब पता नहीं आपके यहाँ क्यों नहीं है, हमारे यहाँ तो डिग्री की वैल्यू है। ऐसा नहीं है कि डिग्री की वैल्यू नहीं है। अगर आप अच्छी जगह से पढ़े हैं, आपने पंद्रह सोलह सत्रह साल आपने लगाए हैं पढ़ाई में, तो उसका, उसकी वैल्यू है और उसके बदले आपको नौकरी मिलती भी है और मिल जाएगी तो ठीक है। कम पैसे ज़्यादा पैसे ये तो चलता रहता है, खैर अलग बात है। ये भी बात सही है कि हमारे यहाँ अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा हैं क्योंकि हमारे यहाँ चीज़ें बनाई गई हैं, पिछले सेवेंटी फाइव ईयर से तैयार की गई हैं, तो उस बेस पे अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा हैं। आपके यहाँ इन पर ध्यान नहीं दिया गया, आपके यहाँ इन पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया गया। आपके यहाँ ध्यान था कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, आपके यहाँ ध्यान था कि पाकिस्तान को कैसे हम थाउजेंड कट्स लगाएं इंडिया को कि वो ब्लीड करे, इकहत्तर का बदला लेना था और ये था और वो था, यही सब चल रहा है, हिंदू मुसलमान काफिर ये सब करना है आपको। तो आप लोग इनमें लगे रहे, हम लोग कहीं और लगे रहे। तो आज हमारे पास इसरो है, आज हमारे पास इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज है, आज हमारे पास आईआईटी है, आज हमारे पास आईआईएम है, और बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं, बड़े बड़े कॉलेजेस हैं, स्कूल का सिस्टम है, ये आपके पास नहीं। दूसरी बात आपने कही कि डिग्री के वैल्यू, देखिए पाकिस्तान के डिग्री के वैल्यू जाहिर सी बात है कि इंडियन डिग्री के वैल्यू के बराबर नहीं होगी। आपने अगर मास्टर्स ऑफ मास कम्युनिकेशन किया है तो जो मास्टर ऑफ मास कम्युनिकेशन एमए करेगा, जो मास कम्युनिकेशन में, वो आपसे कई गुना बेहतर दिमाग वाला बंदा होगा। यहाँ पे उसका आईक्यू लेवल आपसे कई गुना ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि हमारे यहाँ जो स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन है या जो कहें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो पाकिस्तान से बहुत ज्यादा अच्छी है। आपके यहाँ अभी भी शायद सत्तर पचहत्तर साल पुराने मेथड से पढ़ाई की जा रही है, हमारे यहाँ वो मेथड्स नहीं हो, सब कुछ बदल गया। हमारे यहाँ पॉलिसीज बदलती रहती हैं हमारे यहाँ वक्त के हिसाब से, और हम चीज़ों को अडॉप्ट करते हैं। हम देखते हैं कि दुनिया में क्या चल रहा है, उनसे हम कुछ अच्छी चीज़ें लेते हैं और उन्हें अडॉप्ट करते हैं। तो लगातार हमारे यहाँ प्रोग्रेस होती रहती है, अडॉप्टेशन चालू रहती है हमारे यहाँ ऑलवेज। तो उसका फायदा ये होता है कि एक सर्टन जो क्वालिटी है वो क्वालिटीज और रिफाइन होती रहती हैं और रिफाइन होती रहती हैं।
तो आपके यहाँ का जो मास्टर्स किया हो या ग्रेजुएट जिसने किया हो, वो उस लेवल की डिग्री हमारे यहाँ के जो लेवल की डिग्री होगी, वो बंदा आपसे, आपके यहाँ के बंदे से कई गुना ज्यादा अच्छा होगा। और जब आप बाहर जाएंगे, जॉब के लिए भी जाएंगे, तो प्रेफर वो किया जाएगा जो उस कंपनी के लिए फायदेमंद हो, जिसके पास नॉलेज ज्यादा हो। वहां पर आप मात खा जाएंगे। फिर आपको लगता है कि यार हमारे डिग्री की कोई वैल्यू नहीं है। डिग्री की वैल्यू इसलिए नहीं है क्योंकि आपके यहाँ क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं है। क्वालिटी एजुकेशन क्यों नहीं है? क्योंकि आप लोगों ने कभी उसको प्रायोरिटी नहीं दी। आप लोगों को लगता है कि यही सब पढ़ा दो यार, ये हो जाएगा, हो जाएगा, रट्टा मारकर ठीक है सब हो जाएगा। ये प्रॉब्लम है आप लोगों में, हमने कभी ऐसा सोचा नहीं। और अगर येल, स्टैनफोर्ड और ऑक्सफोर्ड यहाँ पे आ रही हैं, अपने कैंपसेस यूनिवर्सिटीज लेकर आ रही हैं, तो यकीन मानिए कि उनको भी फायदा है और हमें तो फायदा है ही। और ये सब हो रहा है इसलिए क्योंकि हमारे यहाँ देखिए, अब वो आएंगे तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में कोई ना कोई एक चीज जुड़ेगी, एड ऑन होगी, वो बेस बन जाएगी फिर हमारा, आप में नहीं होगा। तो ये फर्क है। तो जब तक माइंडसेट नहीं बदलेगा आप लोगों का, आपके दिमाग में ना चार पांच चीजें घूमती रहती हैं, यहूदी, हिंदू, इंडिया, काफिर, जज्बा, कलमा, यही सब घूमता रहता है। इन सबको हटाइए और पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, तब जाकर होगा कुछ। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।